भूत, प्रेतों और आसामान्य विश्यों के होने पर चैनल कोई दावा नहीं करता और ना ही प्रोत्साहन करता है अध्भूत, आविश्वश्निया और आकलबनिया सच्ची घटनाओं पर अधारित कहानीं को सुनने के लिए चुड़े रहे भूत पास्ता के साथ दोस्तों स्वागत है भूत पास्ता के दुनिया में और आज इसी कड़ी में हम आपको बताएंगे चंडाल साधना परेत साधना की कोटी में अत्यंत उग्र और निकरिष्ट किस्म के बहुत बलशाली किस्म का परेत चंडाल ही है जो धर्म अधर्म का विचार किये बिना साधक के लिए सब कुछ कर गुजरता है परिचाए चंडाल वे मानवियर जातियां है जो धर्म हीन, धर्म भ्रष्ट, वर्न संकर तथा अभिशक्त हो गए थे परेतियोनियों में चंडाल परेत बड़े उग्र, बहुत शक्तिशाली और आग्या पालक होते हैं सहजता से सिध्ध नहीं होते, काफी परिश्रम कराते हैं, लेकिन सिध्ध हो जाने पर फिर ये साथ नहीं छोडते, बड़ी लगन से अपने साधक के सेवक बनकर सेवा करते रहते हैं जानते हैं साधना फल के बारे में, दोस्त चांडाल पापाचार की वृत्ती का प्रेत है, दुराचार, परस्त्री गमन, वैश्य वृत्ती, मध्यपान, चोरी, जुवा, हत्या, अपराद, अधर्म के कारिय, कलह, अन्याय, जगडा, डकैती, पाखंड, आधी की मनो वृत् बात करते हैं साधना के पातर के बारे में, दोस्तो, चांडाल साधना केवल उन्हे करनी चाहिए, जो धर्म-अधर्म को नामानते हो, जो दिन रात पापाचार में लिप्त रहते हो, पापी हो, मदीरा पान और दुराचार, हिंसा, नाना प्रकार के धार्मिक अपराद करते हो तो ऐसे लोगों को चांडाल शिग्रही सिध्ध हो जाता है और साधक के साथ उसे रहने में असुवीधा भी नहीं होती किन्टु धार्मिक लोगों से चांडाल बच कर रहता है साधना विधान चांडाल की साधना अमावस्या की रात प्रितेश्वर और चांडाल की पूजा करके धुबबत्ती जलाके वैश्या को नंगी कर स्वैंग नगन हो उसके साथ रमन करते हुए यानि मैथुन या फिर संभुक करते हुए जब करके की जाती है रात एक बजे से प्रारंब कर दो बजे रात तक लगातार बार बार मैथुन करें और बताए गए मंतर का जब करें मन ही मन उसका अहवान करें कि तुम भी मेरे साथ आकर स्तुरी भोग करो मदीरा पीयो एक हजार जब पूरा होते होते चांडाल का आवेश शुरीर में होने लगता है साधना विधी रात में वैश्या को साथ लेकर निर्जन खंड हर में शैया सजाएं मांस मदीरा खाके चांडाल की साधना से पुर्व पूजन शैयाव से पाँच हाद दूर मंडल बनाकर मदीरा मांस सिंदूर से करें फिर शैया के पास चांडाल की पूजा करें बताते हैं मंत्र मंत्र कुछ इस प्रकार है साधना निर्वाह मैथुन करना यदी लगातार संभव ना हो तो जब करते रहे रुक रुक कर मैथुन करे फिर जब करे तो तीन हजार पूरा करते करते चांडाल शरीर में निश्चय ही प्रविष्ट हो जाता है अमावस्या से अगली अमावस्या तक नित्य वही पूजन जब और उसी वैश्या या किसी स्त्री से संभुग करे तो अगली अमावस्या को चांडाल बात करने लगता है अथ्वा प्रकट होकर वर देता है उसे सेवक अथ्वा मित्र बना लेना चाहिए फिर वो हमेशा हमेश साथ रहता है और आपकी आज्या का पालन करता है। दोस्तों ये था चांडाल साधना मंत्र का ध्यान अवश्य रखे उचारन सपष्ट रखे। दोस्तों हम आपको बता दें कि ये भूतिया दुनिया बहुत ही अनोखी दुनिया है। यहां कदम फूप फूप कर रखे और कोई भी मन में शंका हो तो हमें कॉमेंट के माध्यम से अवश्य पूछे तब तक खयाल रहे और डरना मना है यदि आपके पास ऐसी कोई भी आर्टिकल या जानकारी है जो आप हमारे साथ शेयर करना चाते हैं कृपिया उसे अपनी फोटो के साथ इमेल करें हमारा आईडी है भूतपास्ता एट जीमेल डाट कॉम पसंद आने पर हम उसे आपके नाम और फोटो के साथ यहां पब्लिश करेंगे